Good evening students, welcome to SRS IAS and LAW ACADEMY. आज की जो हमारी करंट अफेयर की न्यूज़ होगी ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होगी और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Geospatial Intelligence। तो देखते हैं अब ये न्यूज़ में क्यों है। तो इस साल हमने देखा 2023 में कि बहुत से series of unprecedented unprecedented natural disasters जो है वो आए यूनाइटेड स्टेट्स में, और उसके अलावा रिकॉर्ड ब्रेकिंग टेम्परेचर जो है वो हमने देखे। कनाडा जो कनाडा जो है वहाँ पे वाइल्ड फायर जो है वो हमने देखी, उसके अलावा हिस्टोरिकल फ्लडिंग्स जो है वो हमने देखी, उसके अलावा पावरफुल हरिकेन्स जो है वो इस साल हमने जो है वो देखे, जिस वजह से काफी ज्यादा जान और माल का नुकसान जो है वो हुआ। अब इस जान और माल के नुकसान को जो है वो मिटिगेट जो है वो किया जा सकता था Geospatial Intelligence जो है उसके द्वारा। तो इस वजह से ये आपकी Geospatial Intelligence जो है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है ये हो जाती है। तो अब इसके बारे में जो है वो देख लेते हैं Geospatial Intelligence जो है ये क्या होती है। बेसिकली ये जो होती है ये टूल जो है वो यूज करती है, जैसे कि जीआईएस हो गया, जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, या फिर जीपीएस हो गया, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, या फिर रिमोट सेंसिंग हो गया। इसकी मदद से ये जो है जियोग्राफिक मैपिंग और एनालिसिस जो है ये करता है। तो ये सारी टेक्नोलॉजी को जो है वो Geospatial टेक्नोलॉजी जो है वो कहा जाता है। These tools capture the spatial information about objects. तो ये क्या करते हैं, जो स्पेशल इंफॉर्मेशन जो होते हैं ऑब्जेक्ट्स के, uh, के बारे में या फिर इवेंट्स के बारे में या फिर फिनोमिनास के बारे में जो है ये इंफॉर्मेशन जो है ये कलेक्ट करता है और ये जो है लोकेशन डाटा जो है ये प्रोवाइड करवाता है। अब ये लोकेशन डाटा जो है ये स्टैटिक भी हो सकता है और डायनेमिक भी हो सकता है। अब स्टैटिक लोकेशन डाटा जो है वो क्या होता है, बेसिकली इसमें जो है ऐसी चीजें जो स्टैटिक रहती है। For example position of road हो गया, कहाँ पे अर्थक्वेक इवेंट जो है कहाँ पे आ सकता है, किस जगह पे माल न्यूट्रिशन जो बच्चे जो है वो बहुत ज्यादा अमाउंट में है, कौन से पर्टिकुलर रीजन में जो है वो बच्चे, तो उस सारे को जो है स्टैटिक लोकेशन डेटा जो है वो कहा जाएगा। अब डायनेमिक लोकेशन डेटा जो है वो क्या होता है, इसमें जो है डेटा होता है जैसे कि जो व्हीकल जो है वो मूव कर रहे हैं, पेडेस्ट्रियंस जो है जो मूव कर रहे हैं, वो सारा डेटा जो है या स्प्रेड जो है किस तरीके से हो रहा है किसी भी तरीके की इन्फेक्शियस डिजीज का, वो सारा डेटा जो है वो डायनेमिक लोकेशन डेटा जो है वो कहलाता है। तो ये टूल्स जो होते हैं, ये Geospatial Intelligence टूल्स जो होते हैं, ये इस तरीके का डेटा जो है वो बनाते हैं। The technology may use to create a intelligent maps to help identify spatial patterns in a large volume of data. तो ये जो है स्पेशियल पैटर्न्स जो है वो बनाते हैं, जिसकी मदद से ये जो है एक इंटेलिजेंट मैप जो है वो क्रिएट किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल पूरा एक मैप जो है वो क्रिएट कर लिया जाएगा, वहां पे एक पर्टिकुलर रीजन जो है उसको मेंशन कर दिया जाएगा, वहां पे बता दिया जाएगा कि इस पर्टिकुलर रीजन में जो है जो बच्चे जो है वो काफी ज्यादा माल न्यूट्रिशन है। अब वहां की सरकार जो है वहां पे उस तरीके की एड जो है वो प्रोवाइड करवाने के लिए काम जो है पॉलिसीज जो है वो बना सकती है। तो ये इस तरीके से आपका Geospatial Intelligence जो है ये मदद करता है। The technology facilitate decision making based on the importance and priorities of scarce resources. अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है Geospatial Intelligence का, वो देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं उनको मॉनिटर करता है। National Hurricane Center relies on the geospatial intelligence to monitor cyclone location, its formation and trajectory. तो जब उसकी फॉर्मेशन और ट्रेजेक्टरी जो है उसके बारे में पता चल जाता है तो वो इंफॉर्मेशन जो है वो रिसोर्स एलोकेशन के लिए जो है वो यूज में आती है, या फिर पहले वार्निंग जो है वो इशू कर दी जाती है और जो इवैक्यूएशन जो है उनको जो है वो कर लिया जाता है ताकि उससे ज्यादा नुकसान जो है वो लोगों का वो ना हो पाए। उसके अलावा ये सर्च और रेस्क्यू जो है वहां पे भी मददगार जो है वो काफी ज्यादा साबित होता है। जैसे कि इसी साल जो है फेब में टर्की और सीरिया में जो है 7.8 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक जो है वो आया था, तो उसमें हमने Geospatial Intelligence की मदद से हमने डैमेज जो है उसको आइडेंटिफाई किया और जो सर्वाइवर जो थे उनको लोकेट करने में काफी ज्यादा मदद जो है वो Geospatial Intelligence ने जो है वो की। उसी के साथ साथ फिर उसी के अकॉर्डिंग जो है एड स्टेशन जो है और इमरजेंसी सप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो वहां पे की गई। उसके अलावा एनवायरमेंटल एनवायरमेंट जो है उसकी भी मॉनिटरिंग जो है Geospatial Intelligence की मदद से जो है वो की जा सकती है। फॉर एग्जांपल ये जो है टेम्परेचर, प्रेसिपिटेशन, स्नो पैक्स और पोलर आइस मॉनिटरिंग जो है उसको करता है और पहले ही जो है वो प्रेडिक्शन जो है वो लगा ली जाती है ताकि जो है पहले से ही जो आने वाली डिस्टर्बेंसेस जो है उसके लिए जो है लोगों को प्रिपेयर जो है वो किया जा सके। उसके अलावा मिलिट्री और सिविल सिविलियन एप्लीकेशंस भी इसकी काफी ज्यादा है। फॉर एग्जांपल बॉर्डर मैनेजमेंट में जो है ये काफी काफी ज्यादा मददगार जो है वो साबित होता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि आपका रशिया और जो यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो वहां पे जो है आ, उसकी रिपोर्टिंग करने में ये जो है क्रिटिकल इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड करवाता है। और उसी के साथ साथ इंडिया में कहाँ कहाँ से इन्फिल्ट्रेशन जो है वो हो रही है, कहीं बांग्लादेश की साइड से हो रही है या फिर चाइना की साइड से हो रही है, पाकिस्तान की साइड से हो रही है, तो उसमें Geospatial Intelligence जो है वो काफी ज्यादा मददगार जो है वो साबित होता है। उसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन और लॉजिस्टिक्स में भी ये जो है काफी ज्यादा मददगार जो है वो साबित होता है। फॉर एग्जांपल ये क्या करता है, जो आपकी कार्गो मूवमेंट जो है ये उसको ट्रैक करता है और जो आपकी Government जो है और जो बिजनेसेस जो है उसको एसेंशियल इंफॉर्मेशन जो है कार्गो मूवमेंट की वो प्रोवाइड करवाता है। उसके अलावा अर्बन प्लानिंग और ऑटोनॉमस व्हीकल्स में भी ये जो है काफी ज्यादा हेल्पफुल जो है वो साबित होता है। For example high resolution images जो है ये प्रोवाइड करवाता है, जिस जिसकी मदद से सिटी प्लानर्स जो है वो सेफ डिजाइन जो है और एफिशिएंट डिजाइन जो है कम्युनिटीज के लिए वो प्रिपेयर जो है वो कर पाते हैं। उसके अलावा बाईसाइकिल लेन जो है, ट्रैफिक डायरेक्शंस जो है वो इजीली डिटेक्टेबल जो है Geospatial Intelligence की मदद से उनको इजीली डिटेक्ट जो है वो किया जा सकता है। उसके अलावा जो आपके ऑटोनॉमस व्हीकल जो है उनको भी जो है ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में जो है ये काफी ज्यादा मदद जो है वो साबित वो जो है वो प्रोवाइड करवाता है। अब जो हमारी Government जो है उसने क्या क्या इनिशिएटिव्स जो है वो लिए हुए हैं स्पेशल टेक्नोलॉजी को प्रमोट करने के लिए इंडिया में, तो उसके लिए Government ने इंट्रोड्यूस किया था जियो स्पेशल इंफॉर्मेशन रेगुलेशन बिल 2021 में। इस बिल का एम क्या था कि ये जो है रेगुलेट करेगा acquisition, dissemination and use of geospatial information in India. उसके अलावा जियो, नेशनल जियोस्पेशियल पॉलिसी 2022 में जो है उसको भी लॉन्च किया गया था ताकि जो है उसको स्ट्रीमलाइन किया जा सके यूटिलाइजेशन ऑफ जियोस्पेशियल इंटेलिजेंस के साथ। तो आज की जो हमारी क्लास थी वो जियोस्पेशियल टेक्नोलॉजी के बारे में थी, जियोस्पेशियल इंटेलिजेंस के बारे में थी। इस क्लास के जो नोट्स हैं वो आपको सेंड कर दिए जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और जो हमारे वेरियस व्हाट्सएप ग्रुप्स जो हैं वहां पे भी इसके नोट्स जो है वो आपको सर्कुलेट कर दिए जाएंगे। उसके अलावा हमारे वेरियस कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन लेने के लिए आप हमारे स्क्रीन पे दिए नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो आज की जो हमारी क्लास थी वो यहीं तक थी। Thank you so much.